हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ adda247 हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और ये जो हम एक सीरीज लेकर चल रहे हैं जनवरी से लेकर जुलाई तक की, इसमें हम लोग जनवरी कंप्लीट कर चुके हैं, फरवरी मार्च महीना चल रहा है, मार्च के हम लोग दो क्लासेस कर चुके हैं, आज नेक्स्ट क्लास करने जा रहे हैं। आप लोगों से गुजारिश रहेगी प्लीज़ यार वीडियो को मैक्सिमम जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं प्लीज़ यार शेयर करना स्टार्ट करिए, फिर हम लोग इस सेशन को यहाँ पर शुरू करते हैं। ओके, अब जरा ध्यान से देखिएगा, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को मुझे देनी है, जो भी बच्चे SBI Clerk के लिए जा रहे हैं, मेंस एग्जामिनेशन में आपको 50 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे General Awareness के। ओके, और मेंस में ये आपका सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट रहेगा। मैं आपको कम से कम मेरे दोस्त 40 प्लस की गारंटी देता हूं, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है, मॉर्निंग 7 AM session में जुड़ना है डेली बेसिस पे। और ये जो आज 12 PM session है, आज ये 5 बजे मैंने रख लिया है, 1000 प्लस MCQ का सीरीज है, इसको कंप्लीट करके चला। तीसरी चीज ये है, आपको इस वॉरियर बैच में एनरोल कराना है। ये वॉरियर बैच आज मेरी पहली क्लास हुई है, फर्स्ट क्लास हुई है, कंप्लीट हो गई है, ये आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगी। अब जो भी क्लासेस हैं वो सारी लाइव रहने वाली हैं। कंप्लीट Financial Awareness का बैच है। Financial Awareness में आपको 10 से 15 क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे कंप्लीट Financial Awareness के, और ज़रूरी है ये 10 से 15 क्वेश्चन के लिए आपको इस बैच को कंप्लीट करना। इस बैच की जो टाइमिंग है वो वीक में 3 दिन हम लोग पढ़ेंगे, मंडे, वेंसडे और फ्राइडे। ओके, और टाइमिंग रहेगी इसकी 3 टू 5 PM हम लोग इसको पढ़ेंगे, 3 से 5, 3 से 5 और 3 से 5। कंटेंट इंग्लिश में भी रहेगा, कंटेंट हिंदी में भी रहेगा, पीडीएफ आपको अवेलेबल कराई जाएगी। हर एक लाइव क्लास की आपको रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल कराई जाएगी। ओके, हर एक लाइव क्लास की आपको करना क्या है, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन जैसे इंस्टॉल करेंगे वहां स्टोर में जाके बेस्ट सेलेक्ट करिएगा वॉरियर 7.0, व्यू ऑफर में कोड लगाना Y168, ये आपके भाई का कोड है, 78% डिस्काउंट मिलेगा, ये पड़ेगा 1056 का। ओके, क्लियर है मेरे दोस्त? आज जाके इस बैच में एनरोल करा लेना। अगर आप लोगों ने Bank Maha Pack लिया है, Bank Maha Pack 12 मंथ वाला, इसके 12 मंथ मेंबरशिप है, ये आपको 3850 का पड़ रहा है। ये मेंबरशिप में आपको सभी फैकल्टी के सभी बैचेस मिलेंगे, इवन मेरे बैचेस और फैकल्टीज के सभी बैचेस सारे आपको इस Bank Maha Pack में मिलेंगे। All bank, SBI PO clerk, IBPS PO clerk, RRB PO clerk, RBI assistant attendant grade B, prelims mains, descriptive interview, test series, video courses, सब कुछ, इवन टेस्ट सीरीज भी इसको आपको Bank Maha Pack में मिल रही है। आज जाके एनरोल करा सकते हैं। सेम प्रोसेस है, एप्लीकेशन से जाना है, Y168 कोड लगाना है, ऐप, ऐप से लेना, ऐप पे 78% है, वेब पे जाएंगे adda247.com पे तो वहाँ 77 होगा, एप्लीकेशन पे 78 है, वहाँ कॉइन का मतलब है कॉइन और होते हैं उनको सेलेक्ट करेंगे तो 78 टोटल बैठेगा। कोड लगा लेना Y168, ये याद रखना। ओके, तो आज ही जाके इस बैच में एनरोल करा लेना, इसके बिना काम नहीं चलेगा।
आज से स्टार्ट है मेरा वॉरियर बैच, आज पहली क्लास हो गई है, अब मंडे वेंसडे फ्राइडे को रहेगी। आज इंट्रोडक्टरी क्लास थी, इंट्रोडक्शन कराया था, देख लेना। अब मंडे को मेरे भाई 3 टू 5 पी एम हम लोग मिलेंगे, ठीक है। चलो अब जरा देखिए, सबसे पहले और इंपॉर्टेंट <clears throat> इंडिया, दो एक नंबर में क्वेश्चन आता है, एक्सरसाइज से पूछा जाता है। इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में एक अभी मिलिट्री एक्सरसाइज रही है, और ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज रही थी foreign training node Chaubatia Uttarakhand, मतलब उत्तराखंड के रानीखेत में चौबटिया ट्रे, फॉरेन ट्रेनिंग नोड चौबटिया, वहां पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया था। इस एक्सरसाइज का नेम क्या है? भारत और उज्बेकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास विदेशी प्रशिक्षण नोड चौबटिया रानीखेत उत्तराखंड में आयोजित हुआ। ये सेकंड एडिशन रहा था। डस्ट लेक इसका नाम है, डस्ट लेक इसका नाम है, ओके, डस्ट लेक। बोंगो सागर ये बांग्लादेश के साथ है भारत की एक्सरसाइज, बांग्लादेश बोंगो सागर। डेजर्ट फ्लैग, यार ये बताइए ये किसके साथ है? डेजर्ट फ्लैग। डेजर्ट ईगल ये किसके साथ है? मैं पढ़ा चुका हूं ये। और सिम्बेक्स ये किसके साथ है भारत की एक्सरसाइज? ये हम लोग सारा पढ़ चुके हैं, जरा प्लीज आंसर करिए इसका। और sbi एग्जाम की ऑनलाइन फॉर्म की डेट एक्सटेंड हो गई, हाँ मेरे भाई इसकी डेट एक्सटेंड हो गई 3 दिन और 20 तारीख तक, ठीक है। हम लोगों का एक टारगेट है यार, मंडे को सुबह 7 बजे वाला जो सेशन है मॉर्निंग, कल मैं संडे को वीकली एमसीक्यू लेकर आऊंगा 7 बजे, और मंडे को भी 7 बजे मैं आपसे मिलूंगा। उसका टारगेट है 10,000 स्टूडेंट लाइव का मेरे दोस्त। अभी 8,000 चल रहे हैं, 8,000 के आसपास चल रहे हैं, तो इसे कैसे 10,000 ला सकते हैं ये आपके बिना पॉसिबल नहीं है। तो कोशिश करेगा मेरे भाई सोमवार सुबह 7 बजे लाइव जुड़ने का। Okay, next, Indian Navy inducted third Scorpene class conventional diesel electric submarine, इसका नाम है INS Karanj, into service. It is built by whom? भारतीय नौसेना ने तीसरी स्कॉर्पियन श्रेणी की पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बी आईएनएस करंज को सेवा में शामिल किया। यह किसके द्वारा निर्मित है? तो ये एग्जाम का क्वेश्चन है। ये मझगांव डॉक, मझगांव डॉक, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं कि ये पर्टिकुलर, ये शिप है ये किसने बनाई है, ओके, ये सबमरीन किसने बनाई है, ठीक है, इसे कमीशन कहाँ पर किया गया, डीकमीशन कहाँ पर किया गया, लॉन्च कहाँ पर किया गया। तो ये जो इंडियन नेवी की third Scorpene class conventional diesel electric submarine है, इसको अभी इंडक्ट किया गया है, बेड़े में शामिल किया गया। आईएनएस करंज इसका नाम है, और इसको मझगांव डॉक के द्वारा बनाया गया था, मझगांव डॉक, ठीक है, मझगांव डॉक। नेक्स्ट सीखना, Who has joined list of young global leaders compiled by World Economic Forum? तो कौन विश्व आर्थिक मंच द्वारा, कौन विश्व आर्थिक मंच द्वारा संकलित ग्लोबल लीडर्स की सूची में शामिल हो गई हैं? तो अभी जो हाल फिलहाल शामिल हुई हैं ये थी दीपिका पादुकोण। अभी World Economic Forum, World Economic Forum इसकी एक लिस्ट आई थी यंग ग्लोबल लीडर्स की, उसमें दीपिका पादुकोण को शामिल किया गया। ये लिवाइस की ब्रांड एम्बेसडर बनी है, लिवाइस की ब्रांड एम्बेसडर है Deepika Padukone. Okay, World Economic Forum का हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में।
कोलोगनी में इसका हेडक्वार्टर, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो एनुअल मीटिंग है हर साल कहां पर होती है? स्विट्जरलैंड के दावोस में। लेकिन इस साल जो एनुअल मीटिंग होगी 2021 की, ये सिंगापुर में। ठीक है, कहां पर? सिंगापुर में। Okay, Singapore, clear. Next, Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath inaugurated Raisen dam and Chilimal dam in which district? Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस जिले में रसिन बांध और चिल्लीमल बांध का उद्घाटन किया? तो ये किया था चित्रकूट में। चित्रकूट में, तो चित्रकूट में योगी आदित्यनाथ ने रासिन डैम और चिल्लीमल डैम का उद्घाटन किया था। Who was sworn in as the new chief minister of Uttarakhand? किसने उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो ये हैं तीरथ सिंह रावत। पहले थे त्रिवेंद्र सिंह रावत, अब जो बन गए इनका नाम है तीरथ सिंह रावत। ओके, तो Tirath Singh Rawat has sworn in as the new chief minister of Uttarakhand. Uttarakhand के गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य। बेबी रानी मौर्य, ये नाम भी याद रखना, बेबी रानी मौर्य। उत्तराखंड में नेशनल पार्क जो है जिम कॉर्बेट, ठीक है, जिम कॉर्बेट, राजा जी, गोविंद पशु विहार, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क। इसके अलावा, इसके अलावा कौन से हैं? टोटल मिलाकर छह है ना, कौन कौन से हैं मेरे भाई? इसके अलावा गंगोत्री, ठीक है, गंगोत्री है। एक और मेरे भाई, दो और हैं, जरा बताइए दो कौन से हैं, मैं स्किप कर रहा हूं यार। नंदा देवी, एक और कौन सा है? Raja ji, Jim Corbett, Raja ji, Gangotri, Nanda Devi, valley of flowers. अरे वाह, बहुत बढ़िया, वैली ऑफ फ्लावर्स। ओके, तो Nanda Devi, valley of flowers, Gangotri, Raja ji, Jim Corbett और गोविंद, ये नेशनल पार्क्स आपके उत्तराखंड में है। फ्रांस ने अभी हाल फिलहाल फर्स्ट मिलिट्री एक्सरसाइज है स्पेस में, इसको लॉन्च किया था। और ये जो एक्सरसाइज है इसका नाम क्या है? फ्रांस ने अपने उपग्रह यानी कि सैटेलाइट और अन्य रक्षा उपकरणों को हमले से बचाने की क्षमता का मूल्यांकन करने के लिए अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया। अभ्यास का नाम क्या है? इस अभ्यास का नाम है Aster X. Aster X, okay, Aster X. Garuda Shakti ये भारत की इंडोनेशिया के साथ एक्सरसाइज है। Hand in hand China.
Vajra Prahar USA, okay, Dharma Guardian Japan, Dharma Guardian Japan. Okay next, यार सेशन को शेयर कर दो यार, फटाफट से सेशन को शेयर कर दो जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया है। Who has been reappointed as a chairman of external auditors of United Nation, मतलब यूनाइटेड नेशन के एक्सटर्नल ऑडिटर्स का जो पैनल है उसके चेयरमैन कौन बने? तो भारत के कंप्ट्रोलर ऑडिटर जनरल, इनका नाम है कैग, जो भारत के Girish Chandra Murmu. CAG, Comptroller Auditor General of India, Comptroller Auditor General of India, CAG, Comptroller General Auditor General of India, CAG को अभी हाल फिलहाल क्या बनाया गया है? यूनाइटेड नेशन में जो एक्सटर्नल ऑडिटर्स हैं उसके पैनल है उसका चेयरमैन बनाया गया। ओके क्लियर है? ठीक है भाई, ऐसा वॉरियर बैच में एनरोल करा लेना, लेट लतीफी मत कर देना, लेट लतीफी मत कर देना गलती से भी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारते हुए देखा और बहुतों को पैर के आगे कुल्हाड़ी रखते हुए देखा और सजा कर। वो गलती मत दोहराना। बहुत सारे लोग हैं सिर्फ इसी वजह से हारते हैं कि वो लेट लतीफी करते हैं। लेट लतीफी नहीं करनी है, बस क्लियर कट में इतना समझ लो कि हाँ आपको मेरे दोस्त आज ही जाकर एनरोल कराना है, आज ही बैठकर उस क्लास को देख लेना, वो रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगी। कल जो क्लास होगी मतलब सोमवार को, वो सेकंड क्लास होने वाली है। Okay next, who has been appointed chief statistician of India? जो ये मॉस्पी मंत्रालय होता है, ministry of statistic programme implementation, MoSPI मंत्रालय, मॉस्पी मंत्रालय, इसमें जो सेक्रेटरी होते हैं ना उन्हीं को बोलते हैं chief statistician of India, chief statistician of India. और भारत के चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया कौन है? GP Samant, GP Samant, okay, GP Samant, clear, GP Samant. Next, who become first serving MP to be appointed as captain in territorial army? कौन प्रादेशिक सेना में कैप्टन के रूप में नियुक्त होने वाले पहले संसद बन, सांसद बन गए हैं? यह Anurag Thakur, minister of state for finance. He has been, yeah, he has become first serving MP to be appointed as the captain in territorial army. Okay. Who has become first Indian film personality to be felicitated with FIAF award? FIAF award, International Federation of Film Archive Award, इससे सम्मानित होने वाले फर्स्ट इंडियन फिल्म पर्सनालिटी का नाम क्या है? अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन, ये याद रखेंगे, Amitabh Bachchan. Okay, Amitabh Bachchan. Next, which bank has launched country's first contactless wearable payment device wear and pay? ये आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो ये जो पहला देश का संपर्क रहित पहनने योग्य भुगतान डिवाइस है वियर एंड पे, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है?
एक्सिस बैंक के द्वारा। एक्सिस बैंक ने वियर एंड पे लॉन्च किया, Axis bank wear and pay. Reserve Bank of India has removed prompt corrective action restriction on IDBI bank. RBI ने industrial development bank of India पर त्वरित सुधारात्मक कार्रवाई प्रतिबंध हटा दिया। आरबीआई ने किस वर्ष में आईडीबीआई बैंक को पीसीए के तहत से, आरबीआई ने किस वर्ष में आईडीबीआई बैंक को पीसीए के तहत रखा था? 2017। प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन होते हैं ये हम लोग पढ़ेंगे वॉरियर बैच में। वॉरियर बैच में टॉपिक है पीसीए का, उसमें डिटेल में पढ़ेंगे prompt corrective action. Union cabinet has approved Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Nidhi. Administration and maintenance of Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Nidhi is entrusted to whom, मतलब इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी? मतलब पीएमएसएसएन प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि को लागू करने और उसकी रखरखाव की जिम्मेदारी किसकी होगी? तो इसकी जिम्मेदारी है ministry of health and family welfare की। ठीक है, ministry of health and family welfare की। ओके, ये याद रखेंगे। Next, IT services firm Wipro ने अभी किनको सीईओ के तौर पर अपॉइंट किया है यूरोपियन ऑपरेशन के लिए? पियरे ब्रूनो। पियरे ब्रूनो को विप्रो के द्वारा, विप्रो के द्वारा जो भारतीय आईटी सेवा फर्म है विप्रो, उसके द्वारा यूरोपीय परिचालन के लिए, यूरोपियन ऑपरेशन के लिए सीईओ के तौर पर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी के तौर पर नियुक्त किया गया है। Okay, what is the name of Uttarakhand chief minister who has resigned? Tirath Singh Rawat से पहले कौन से थे? तीरथ जो सॉरी त्रिवेंद्र सिंह रावत थे, त्रिवेंद्र सिंह रावत। ओके, त्रिवेंद्र सिंह रावत थे पहले मुख्यमंत्री, फिर उनकी जगह पे तीरथ सिंह रावत बन गए। Okay, T S Rawat. Who was named as the ICC player of month for, मतलब फरवरी महीने के लिए ICC male player of month award कौन दिया गया है? तो यह है रविचंद्र अश्विन। तो जनवरी में ऋषभ पंत थे, फरवरी में रविचंद्र अश्विन, मार्च महीने में भुवनेश्वर कुमार एंड अप्रैल में Babar Azam, Babar Azam. Okay, Tammy Beaumont was adjudged as ICC women's player of month. She is from which country? जनवरी में थी Shabnim Ismail from South Africa, Feb में रही है Tammy Beaumont from England, okay from England, और मार्च में रही हैं, मार्च में Lizelle Lee from South Africa and April में रही हैं Alyssa Healy, Alyssa Healy from Australia, from Australia. Clear है भाई? फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ये चारों आपको याद रखने हैं। इंडिया जो अपना वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल है वो अगेंस्ट खेलेगा न्यूजीलैंड के, और ये कब होगा? 18 जून से लेकर 22 जून तक। कहां पर होगा? साउथहैम्पटन में। साउथहैम्पटन में जो एगिस बाउल स्टेडियम है वहां पर इसे आयोजित किया जाएगा। ये कहां पर है? यूके के साउथहैम्पटन में। तो यूके के साउथहैम्पटन में जो एगिस बाउल स्टेडियम है वहां पर इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में वर्ल्ड टेस्ट का, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला जाएगा। ओके, क्लियर दोस्त? सेशन को शेयर कर दो यार दोस्त, जल्दी से सेशन को शेयर कर दो। बहुत सारे ग्रुप वगैरह में आप लोग एडिट है, वहां पर लिंक पेस्ट कर दीजिए।
लिख दीजिए Ashish Gautam session is sir live, Ashish Gautam sir live, ऐसे लिख दोगे ना तो बच्चे जुड़ जाएंगे। तो अगर आप लोग लिखेंगे तो मेरे दोस्त डेफिनेटली स्टूडेंट जुड़ेगा। Okay, who has assumed charge as the chairman of APRACA, Asia Pacific Rural and Agricultural Credit Association के चेयरमैन कौन बने हैं? जी आर चिंतला, गोविंदला राजुलू चिंतला, जो अभी वर्तमान में नाबार्ड के चेयरमैन हैं। इनको Asia Pacific Rural and Agricultural Credit Association का हेड बनाया गया। Okay, next, who has won BBC Indian Sports Women of the Year award? तो ये है Koneru Humpy. Koneru Humpy she is related to chess और इनको BBC Indian Sports Women of the Year award दिया गया। BBC Indian Sports Women of the Year award इनको दिया गया। यूनियन स्टेट, अच्छा ये देखो, ये है कि सुपर 75 स्कॉलरशिप स्कीम, ये किस स्टेट की, जो भी पुअर फैमिलीज हैं उनमें जो भी मेरिटोरियस गर्ल्स हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, उनके एजुकेशन को सपोर्ट करने के लिए सुपर 75 स्कॉलरशिप स्कीम को लाया गया and it is started by Jammu and Kashmir. एक और स्कीम है, इसका नाम है तेजस्विनी स्कीम। ओके, तेजस्विनी स्कीम है, उसके तहत क्या है, under mission youth financial assistance दी जाएगी जो भी गर्ल्स हैं वो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं उनको, और ये भी जम्मू कश्मीर की है तेजस्विनी और सुपर 75 स्कॉलरशिप स्कीम। किस बैंक ने विकास आशा लोन स्कीम को शुरू किया है महिलाओं के लिए? कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। ठीक है, इसी का एक प्रोडक्ट है, इसका नाम है कृषि ओडी। कृषि ओडी भी इसी का है, विकास आशा लोन स्कीम भी इसी की है। Next, Ujjivan small finance bank ने अभी वीमेन सेविंग अकाउंट लॉन्च किया, इसका नाम है गरिमा सेविंग अकाउंट। ये किसने किया है? उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। जो भी स्मॉल फाइनेंस बैंक होते हैं जिनको ओपन करने के लिए मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट 200 करोड़ है, 10 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, एफडीआई प्राइवेट बैंक के अकॉर्डिंग है 74%। यहाँ पर जो पीएसएल टारगेट है वो कितना है, 75%। जो पीएसएल टारगेट है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग टारगेट है 75%। अब ये पीएसएल क्या होता है, वॉरियर बैच में हम लोग पढ़ेंगे इसे, एक टॉपिक है नाबार्ड एंड पीएसएल, वहां पर डिटेल में। तो ये समझ लीजिए कि अगर आप लोगों ने ये बैच है जो कि इनरोल करा लिया वॉरियर, तो आपके जो फाइनेंशियल टर्म है, जो कॉन्सेप्ट है financial awareness के पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, आज ही इनरोल कराना भाई, आज ये 501056 का पड़ रहा है Y168 कोड लगा के। Okay, Y168। In wrestling Bajrang Punia has won gold medal by defeating Tulga Tumur Orchir in Matteo Pellicone world ranking series. अच्छा, इटली के रोम में अभी Matteo Pellicone world ranking series रही थी, वहां पर भारत के बजरंग पूनिया ने तुलगा तुमुर ओचिर को हरा दिया है और गोल्ड मेडल अपने नाम किया। Tulga Tumur Ochir is from which country?
हरनूर कौर एक बार लॉग आउट करके लॉग इन करना, फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। एक बार लॉग आउट करके लॉग इन करना, फिर मुझे बताना। ओके, यहां पर आंसर है मंगोलिया। ये कहां से है? ये भाई अपना तुलगा तुमुर ओरचिर Mongolia, Mongolia. Which bank is announce launch of startup Unnati, a dedicated program for mentoring women entrepreneur by women leaders at the bank? किस बैंक ने बैंक में वीमेन लीडर्स द्वारा महिला उद्यमियों को सलाह देने के लिए एक समर्पित कार्यक्रम स्मार्टअप उन्नति के शुभारंभ की घोषणा की है? तो startup Unnati is started by HDFC bank. HDFC bank के द्वारा स्मार्टअप उन्नति प्रोग्राम शुरू किया गया। Startup Unnati programme. Where is the headquarter of Indian Institute of Spices Research? It is in Kozhikode, Kerala. Kerala के कोझिकोड में, केरल के कोझिकोड में आईआईएसआर का है मुख्यालय, आईआईएसआर का मुख्यालय कोझिकोड केरल। ओके, ये commerce and industry minister Piyush Goyal साहब ने अभी एक प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल ओपन किया है, अनाउंस किया है बायोटेक्नोलॉजी के लिए। सवाल यह कि पीयूष गोयल साहब जो कि कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं, ये राज्यसभा सांसद किस स्टेट से हैं? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। ओके, तो महाराष्ट्र से राज्यसभा सांसद है Piyush Goyal, commerce and industry minister, railway minister है, consumer affair food and public distribution minister भी हैं, और बायोटेक्नोलॉजी के लिए प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल है, इनके द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। परियोजना विकास आई जैव प्रौद्योगिकी के लिए। ओके, क्लियर है भाई? ठीक है, नेक्स्ट अगला देखना। What is the name of veteran Indian athlete recipient of Dhyan Chand National Sports Award who has passed away? तो ये है इसार सिंह देल, ये एथलीट, ये वर्ड याद रखना, ये एथलीट है और इनको ध्यानचंद नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Okay, next, what is the name of former Rajasthan governor who has passed away? Anshuman Singh. Anshuman Singh ये राजस्थान के पूर्व राज्यपाल हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया। Okay, which state will be first in a country to come up with gender budget concept? तो जेंडर बजट कॉन्सेप्ट के साथ जो बजट लाने वाला पहला स्टेट है आंध्रा, आंध्र प्रदेश। ओके, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। हम लोगों ने मॉर्निंग में पढ़ा था इसकी एक योजना रायतू भरोसा, Rythu Bharosa. Okay, which of the following is not a part of five pillars that have been decided for celebration of 75 year of independence? तो जो आजादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और पांच पिलर यहाँ पर डेडिकेट किए गए सेलिब्रेशन को लेके। Freedom struggle, ideas at 75, achievement at 75, action at 75, resolve at 75 होगा, ये नहीं है, ठीक है, रिजॉल्व एट 80 नहीं, रिजॉल्व एट 75 होगा। Okay, next, who has been appointed Bangladesh first transgender news reader? Voice Sakhi TV में ये बतौर न्यूज रीडर काम करेंगे। इनका नाम है तशनुबा अनन सिसिर, तशनुबा अनन सिसिर। क्लियर है भाई?
यहां तक क्लियर है सभी के? ठीक है, चलो नेक्स्ट देखना। Women in leadership achieving an equal future in COVID-19 world is the theme of International Women's Day. It is observed on which day? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब ऑब्जर्व किया जाता है? 8 मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को। ओके, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता अंबानी है। इन्होंने अभी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है महिलाओं की एम्पावरिंग के लिए, उनके सशक्तिकरण के लिए। प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? प्लेटफॉर्म का नाम है मेरे भाई हर सर्कल। हर सर्कल, ये इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है, ये अपने को नाम याद रखने चलना है, ठीक है। इतना क्लियर है दोस्त? इतना क्लियर है सभी के? प्लेटफॉर्म का नाम याद रखिएगा हर सर्कल। ओके, हर circle. Next, National Payment Corporation of India ने sbi पेमेंट के साथ एक पार्टनरशिप करी है, जो भारतीय मर्चेंट हैं उनके लिए रुपए सॉफ्ट पीओएस लॉन्च करने के लिए। अब यहां पर मेरा सवाल कुछ थोड़ा अलग हटके जरा देखिएगा। जो कॉन्टेक्ट कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की लिमिट है उसको अभी आरबीआई ने इंक्रीज कर दिया है। ये कितनी कर दी है? पांच हजार रुपए। ओके, तो merchant will now now be able to accept contactless payment up to rupees five thousand through the simple tap and pay mechanism on their smartphone. तो कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की जो लिमिट है इसको बढ़ाकर पांच हजार रुपए कर दिया है। और sbi पेमेंट और एनपीसीआई ने मिलकर एक रुपए इंडियन मर्चेंट के लिए रुपए सॉफ्ट पीओएस को लॉन्च किया था। Okay, next, Indian wrestler Vinesh Phogat है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था रोम में मेटिको पॉलीकॉन रैंकिंग सीरीज इवेंट में। विनेश फोगाट ने टाइटल किस देश की डायना वीकर को हराकर जीता था? तो ये डायना वीकर थी कनाडा की, Canada, Diana Weaker from Canada. Okay, चलिए next, who has won gold medal in 63 kg category by defeating Denmark Nikolai Terteryan in 35th Boxam International Tournament in Castellon Spain. तो किसने स्पेन के कैस्टेलन में, किसने स्पेन के कैस्टेलन में 35वें बॉक्सम इंटरनेशनल टूर्नामेंट में डेनमार्क के निकोलाई टेर्टियन को हराकर तिरसठ किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? ये है मनीष कौशिक, मनीष कौशिक इनका नाम है। Okay, Indian boxer Lalrinsanga has won WBC Youth World Super Featherweight title by defeating Ghana's Eric Quarm in Aizawl. भारतीय मुक्केबाज लाल सिंह लालरिंग सांगा तलाऊ ने आइजोल में घाना के एरिक क्वाम को हराकर WBC Youth World Super Featherweight खिताब जीता। ये जो बंदा है ये किस स्टेट से है? ये मिजोरम से है, मिजोरम से। Okay, in badminton Rio Olympic gold medalist Carolina Marin है। इन्होंने पीवी सिंधु को हराकर स्विस ओपन जो बेसिल में रहा था वीमेन सिंगल टाइटल जीता। ये Carolina Marin is from which country guys? Spain से है, स्पेन से कैरोलिना मैरिन। ठीक है, विक्टर एक्सेल्सन ने इसी का ये जो अभी इवेंट रहा था, इस इवेंट का मेन सिंगल का टाइटल अपने नाम किया था स्विस ओपन का जो बेसिल में रहा, थाईलैंड के कुनलावुत वितिदसरन को हराकर। विक्टर एक्सेल्सन कहां से हैं? डेनमार्क से। Viktor Axelsen is from Denmark. Okay, Prime Minister Narendra Modi ji ने अभी 7500वां जन औषधि केंद्र ये देश को समर्पित किया शिलोंग से, और शिलोंग में से इनॉग्रेट किया गया। गवर्नमेंट का टारगेट है कि किस वर्ष तक 10,000 तक जन औषधि केंद्र को ले जाना है, 2024 तक, 2024 तक, 2024 तक। Okay, to create more awareness about Jan Aushadhi in entire week from first March to seventh March was celebrated as Jan Aushadhi week. Jan Aushadhi week कब से कब तक रहा था? 1 मार्च से लेकर 7 मार्च तक। ओके, जन औषधि वीक रहा था और जन औषधि दिवस 7 मार्च को रहा। इस वीक का सेलिब्रेशन का थीम क्या रहा था? जन औषधि, जन औषधि सेवा भी रोजगार भी, जन औषधि सेवा भी रोजगार भी। तो ये रहा ओवरऑल सेशन। जो पहली बार मेरे साथ जुड़े हैं इतना समझ लीजिए, आपको डेली सुबह 7 बजे मेरे साथ यूट्यूब पे जुड़ना है Current Affairs में, डेली मॉर्निंग 7 AM, गलती से स्किप नहीं करना है। 1000 प्लस एमसीक्यू की दूसरी ये सीरीज करनी है। दो काम। तीसरा मेरे भाई ये वॉरियर बैच है, इसमें एनरोल कराना है। इसकी प्रोसेस है, एप्लीकेशन पे जाएंगे, adda247 एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, सेलेक्ट करेंगे स्टोर में जाके वॉरियर 7.0 बैच, ये टारगेट बैच के नाम से मिलेगा, टारगेट sbi के नाम से वॉरियर, वॉरियर टारगेट sbi, सेलेक्ट कर लेना, कोड लगाना Y168, 78% डिस्काउंट मिलेगा। कंप्लीट Financial Awareness का ये बैच है। ओके, तो आज आप लोगों के लिए 78% डिस्काउंट फिर दोबारा बैक हुआ है, तो मैं दोस्त कोशिश करना आज इसका फायदा उठाने का। ओके, राधे राधे दोस्तों।